प्रिय छात्रों नमस्कार, मैं sandeep khare आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल free online coaching में। और देखो, एक से चार तक के हमने प्रश्नों को डिस्कस कर लिया था, अब ये पांचवा क्वेश्चन है, ये भी बहुत ही सरल है, बस ध्यान से देखते रहो। निम्न कथनों को रासायनिक समीकरण के रूप में परिवर्तित कर उन्हें संतुलित कीजिए। तो पहला जो है वो है नाइट्रोजन हाइड्रोजन गैस से संयोग करता है। कौन सी गैस? नाइट्रोजन। नाइट्रोजन कैसे लिखा जाता है? नाइट्रोजन एन टू रूप में। हालांकि इसे हमने पहले ही समझ लिया है, क्योंकि जो पहले के वीडियो लेक्चर हैं एक से लगा के आठ नौ तक, उसमें हमने बहुत ही बेसिक से समझा है। ये देखो नाइट्रोजन हो गया। हाइड्रोजन कैसे लिखा जाता है? एच टू, एच टू के फॉर्म में रहता है। दोनों संयोग करेंगे यानी प्लस का साइन बना लो, प्लस क्या बनाते हैं? अमोनिया। अमोनिया का सूत्र आपको मालूम होना चाहिए, एन एच थ्री होता है। तो पहले तो आपको सूत्र सूत्र बस लिखना है और कुछ भी टेंशन नहीं लेनी है। पहले नाइट्रोजन का सूत्र लिख लो, फिर हाइड्रोजन का सूत्र लिख लो, संयोग लिखा है तो प्लस कर लो, फिर अमोनिया का सूत्र लिख लो। इतना लिख लिया। अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे नाइट्रोजन कितने हैं? दो। तीर के चिन्ह के दोनों तरफ बैलेंस करो। यहाँ पे नाइट्रोजन दो है, क्या यहाँ पे नाइट्रोजन दो है? आंसर है नहीं है। तो यहाँ पे भी नाइट्रोजन कितने कर लो? दो। तो ऐसे करोगे तो नाइट्रोजन का सूत्र गड़बड़ हो जाएगा, क्योंकि नाइट्रोजन का सूत्र एन एच थ्री होता है। अगर आप यहाँ पे टू लगा दोगे तो एन टू एच थ्री, ये नाइट्रोजन अमोनिया का सूत्र नहीं होगा, ये तो कुछ और सूत्र हो जाएगा, डाई नाइट्रोजन ट्राईहाइड्राइड हो जाएगा। तो फिर क्या करोगे? दो यहाँ नहीं लिख सकते तो यहाँ लिखना पड़ेगा, क्योंकि हमें दो नाइट्रोजन तो हर हाल में करना है। तो हमने यहाँ पे दो लिख दिया, तो ये हो गए दो नाइट्रोजन। लेकिन इस चक्कर में हाइड्रोजन देखो कितने हो गए, तीन दूनी छः हाइड्रोजन, क्योंकि दो का गुणा हाइड्रोजन में यहाँ भी है और तीन ये भी है, तो तीन दूनी कितने हाइड्रोजन हो जाएंगे? छः। तो यहाँ पे हमें छः हाइड्रोजन है तो यहाँ पे भी छः हाइड्रोजन करने पड़ेंगे, तो कितने का गुणा करना पड़ेगा? तीन का, तीन दूनी छः हाइड्रोजन। अब ये संतुलित होगा, यही तो करना था कि रासायनिक समीकरण को संतुलित करना, सॉरी परिवर्तित करके उन्हें संतुलित करिए, तो हमने ये कर दिया पहले संतुलित। अब बी नंबर का देखो, ये ए हो गया, इसको ये नंबर दे दो, ये ए का आंसर हो गया। अब बी का समझ लो, हाइड्रोजन सल्फाइड गैस का वायु में दहन होने पर जल एवं सल्फर डाइऑक्साइड बनता है, ये इन्होंने बताया है अपन को। तो यहाँ पे क्या कर लो, हाइड्रोजन सल्फाइड का सूत्र पता होना चाहिए। हाइड्रोजन सल्फाइड का सूत्र होता है H two S. Hydrogen sulphide हमने लिख लिया। अब हाइड्रोजन सल्फाइड गैस का वायु में दहन करना है, मतलब प्लस ओ टू होगा, यहाँ पे ओ टू लिख लो, बहुत ध्यान से समझते चलो, पूरा समझ में आएगा। वायु में दहन कर दिया, से बनता क्या है? जल। क्या बनता है? जल। जल को क्या लिखोगे? एच टू ओ, ये बना दिया जल। और साथ में क्या बनता है? Sulphur dioxide. Sulphur dioxide का सूत्र क्या होता है? एस ओ टू। जैसे कार्बन डाइऑक्साइड वैसे सल्फर डाइऑक्साइड यहाँ पे हो गया।
अब दोनों ओर क्या संतुलित है, देखो ध्यान से, यहाँ पे दो ऑक्सीजन है, यहाँ पे भी दो ऑक्सीजन है, यहाँ पे एक सल्फर है, यहाँ पे भी एक सल्फर है, यहाँ पे दो है, यहाँ पे देखो ऑक्सीजन कितने हैं, यहाँ पे दो और एक तीन ऑक्सीजन, लेकिन यहाँ पे कितने हैं, केवल दो ऑक्सीजन। तो कम से कम हमें दो का गुणा तो करना होगा, क्योंकि एक का गुणा करेंगे तो दो ही आएगा, तो कम से कम हमें कितने का गुणा करना होगा, दो का। तो दो दूनी चार ऑक्सीजन। अब यहाँ पे कितने ऑक्सीजन है, दो है ना, यहाँ पे कितने ऑक्सीजन हो गए, दो, और एक ये है तीन। तो हमें करना है चार ऑक्सीजन, तो हमने यहाँ पे दो का गुणा कर लिया, तो दो ऑक्सीजन ये हो गए और दो ऑक्सीजन ये हो गए, ऑक्सीजन संतुलित हो गए चार ऑक्सीजन। लेकिन, लेकिन इस चक्कर में हाइड्रोजन कितने हो गए, दो दूनी चार हाइड्रोजन। कितने हाइड्रोजन हो गए, चार हाइड्रोजन। तो हम यहाँ कितने का गुणा करेंगे कि चार हो जाए, दो का गुणा करेंगे। कितने का करेंगे, दो का गुणा। जैसे ही हमने दो का गुणा किया तो दो दूनी चार हाइड्रोजन तो हो गए, दो दूनी चार हाइड्रोजन यहाँ पे संतुलित हो गए, लेकिन दो सल्फर हो गए। ध्यान से समझ रहे हैं आप, कितने सल्फर हो गए, दो सल्फर। तो अब हमें सल्फर को भी दो करना होगा, तो हमने दो का गुणा यहाँ पे किया और जैसे ही हमने दो का गुणा यहाँ पे किया तो ऑक्सीजन फिर डिस्टर्ब हो गया। देखो ऑक्सीजन कितने हो गए, दो दूनी चार और दो छह ऑक्सीजन। तो हमें यहाँ पे छह ऑक्सीजन करना है, तो दो की जगह पर फिर हम तीन का कर देंगे। तो अब पूरा संतुलित हो गया, आप देख सकते हैं। तो ऐसे ही संतुलित किया जाता है। तो अब इसके बाद हम सी नंबर का देखते हैं, एल्यूमिनियम सल्फेट। एल्यूमिनियम सल्फेट कैसे लिखा जाता है, मैंने आपको बताया था। यहाँ पे ए एल टू एल्यूमिनियम और सल्फेट पर होता है एस ओ फोर, ये हो गया सल्फेट, लेकिन एल्यूमिनियम छः प्लस लेकर चल रहा है तो ये टू माइनस यानी कि तीन बार होगा। ये हो गया एल्यूमिनियम सल्फेट, ठीक है। ऐसे लिखा जाता है एल्यूमिनियम सल्फेट। संयोजकता को मतलब बैलेंस करने के लिए यहाँ पे ऐसे ही लिखा जाता है। मैंने आपको समझाया भी था इसके पहले, देखो मैं फिर से बता देता हूँ। एल्यूमिनियम पर होते हैं थ्री प्लस, जबकि एस ओ फोर पर होते हैं दो माइनस। तो ये नहीं जुड़ सकते डायरेक्ट डायरेक्ट, क्योंकि आवेश समान होने चाहिए। तो एल्यूमिनियम में हमने कितने का गुणा करें कि ये, जैसे हमने दो का गुणा कर दिया यदि एल्यूमिनियम में, तो ये छः प्लस हो गए। अभी कितने थे, तीन प्लस। अब दो का गुणा करोगे, दो एल्यूमिनियम के छः प्लस हो जाएंगे, क्योंकि तीन और तीन छः, तो इसको छः माइनस बनाना पड़ेगा। तो अभी दो माइनस है, तो इसमें तीन का गुणा करोगे तब जाके बनेगा दो तिया छः माइनस, इसलिए एस ओ फोर में तीन और एल्यूमिनियम में दो का गुणा है, ठीक है। तो अब हमने ये समझ लिया, एल्यूमिनियम सल्फेट के साथ अभिक्रिया कर बेरियम क्लोराइड। बेरियम क्लोराइड कैसे लिखोगे, क्योंकि ये एल्यूमिनियम सल्फेट के साथ क्रिया करेगा बेरियम क्लोराइड, तो B A C L two, ऐसा क्यों है? क्योंकि बेरियम की संयोजकता कितनी होती है? प्लस टू, और क्लोराइड की एक ही माइनस, तो इसको दो चाहिए फिर, तो एक बेरियम के साथ में दो क्लोरीन चाहिए। ये हो गए तीर का चिन्ह। तो ये एल्यूमिनियम सल्फेट के साथ बेरियम क्लोराइड क्रिया करता है तो क्या बनता है? Aluminium chloride. एल्यूमिनियम क्लोराइड कैसे लिखोगे? एल्यूमिनियम, एक एल्यूमिनियम पर थ्री प्लस होते हैं, जबकि एक सी एल पर एक माइनस होता है। कितना माइनस होता है? एक माइनस। तो यहाँ पे आपको तीन बार लिखना पड़ेगा, क्योंकि एल्यूमिनियम की तुलना में क्लोरीन को तीन बार ऐसे थ्री लिखना पड़ेगा। तो एक एल्यूमिनियम तीन क्लोरीन के बराबर है, क्योंकि एक एल्यूमिनियम पर थ्री प्लस होते हैं, जबकि एक क्लोरीन पर एक माइनस, तो एक क्लोरीन और आएगा तो एक माइनस और आएगा, एक क्लोरीन और एक माइनस और, तीन माइनस हो गए। तो अब तीन माइनस अब तीन प्लस के बराबर है ना, इसलिए क्लोरीन कितना लिखा जाएगा? तीन। देखो अब aluminium barium sulphate, aluminium chloride एवं क्या बनता है? Barium sulphate. बेरियम सल्फेट क्या होता है? B A S O four, B A S O four, क्योंकि बेरियम पर डबल प्लस और एस ओ फोर पर डबल माइनस, तो ये तो डायरेक्ट लिखा जाएगा, इसमें अलग से कोई गुणा करने की जरूरत नहीं है। अब इसको संतुलित कर लो। संतुलित करने के लिए बहुत ही सिंपल है, आप यहाँ पे चेक करो, देखो क्या होगा। एल्यूमिनियम जो सबसे कम स्थान में आया एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम यहाँ पे कितना है? दो है। यहाँ पे एल्यूमिनियम केवल एक है। एल्यूमिनियम को दोनों ओर बैलेंस करो, एल्यूमिनियम यहाँ पे दो है, एल्यूमिनियम यहाँ पे एक ही है, तो इसमें दो का गुणा कर दो तो एल्यूमिनियम कितने हो जाएंगे? दो एल्यूमिनियम हो जाएंगे। लेकिन इस चक्कर में क्लोरीन देखो कितने हो गए, तीन दूनी छह क्लोरीन। यहाँ पे कितने हैं केवल, यहाँ पे केवल कितने क्लोरीन है? दो क्लोरीन है, तो तीन का गुणा कर दो तो छह क्लोरीन दोनों ओर बैलेंस हो जाएंगे, तीन दूनी छह क्लोरीन ये और दो तिया छह क्लोरीन ये। लेकिन इस चक्कर में बेरियम कितने हो गए? बेरियम हो गए तीन, तो तीन का गुणा यहाँ पे कर दो, तो इस चक्कर में तीन एस ओ फोर भी हो गए, तो तीन एस ओ फोर यहाँ पहले से है, तो ये हो जाएगा बैलेंस। तो बैलेंस इसी तरीके से आपको करना आना चाहिए। तो सी हो गया, आप डी और देख लेते हैं। तो डी देखो यहाँ पे, अगर आपको थोड़ा समझ में नहीं आया तो आप एक बार रिपीट कर सकते हो यही वीडियो, तो आपको आ जाएगा। पोटेशियम धातु यानी कि के जल के साथ क्रिया करती है, तो जल के साथ क्रिया करती है मतलब जल बनाना पड़ेगा H two O. Potassium hydroxide, potassium hydroxide कैसे लिखा जाता है? के ओ एच एवं हाइड्रोजन गैस देती है, मतलब एच टू के फॉर्म में लिखा जाएगा, तो हाइड्रोजन गैस देती है। ये हमने ढांचा समीकरण बना लिया, अब इसको संतुलित करना है। यहाँ पे देखो हाइड्रोजन कितने हैं, दो और एक तीन हाइड्रोजन है। यहाँ पे कितने हैं, दो ही हैं केवल, तो कम से कम दो का गुणा करना पड़ेगा, तो दो दूनी चार हाइड्रोजन हो जाएंगे, लेकिन यहाँ पे तो तीन ही है, तो इस हाइड्रोजन को दो का गुणा कर दो तो दो हाइड्रोजन ये हो जाएंगे, हो गए दो हाइड्रोजन। लेकिन इस चक्कर में पोटेशियम कितने हो गए, दो, तो दो का गुणा पोटेशियम में करना पड़ा।
ठीक है, तो हमने दो का गुणा पोटेशियम में कर दिया। तो अब देखो दो पोटेशियम, दो पोटेशियम, चार हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, ये दो हाइड्रोजन, चार हाइड्रोजन, दो ऑक्सीजन, दो ऑक्सीजन, हो गया बैलेंस। इसी तरीके से बैलेंस करना पड़ता है। तो उम्मीद है कि आपको ये समझ में आ गया होगा ये वाला क्वेश्चन। तो अब आप इसे आराम से टिक कर सकते हैं और इसकी तैयारी हमने कर ली है। अब इसको करना है, अभी हमने पांचवा किया है, अब इसको भी जल्दी से हम कर लेंगे छठवें क्वेश्चन को नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप इसकी प्रैक्टिस कर लिए, बार बार देखिए ताकि पूरा समझ में आ जाए। इसके बाद आप हम आगे बढ़ेंगे। Thank you.